Hello friends, स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो के अंदर। फ्रेंड्स आज करने वाले हैं हम lint shaver की unboxing. और फ्रेंड्स इसको fabric shaver भी बोल सकते हो। और आपको ये कहाँ से मंगाना चाहिए, एक तरीके से रुए निकालने की machine है। स्वेटर के अंदर आपने देखा होगा रुए लग जाते हैं, हल्के हल्के से रुई से फप्पे से बन जाते हैं, तो वो स्वेटर बहुत बुरा लगता है। और शॉल के अंदर बहुत सारे कपड़ों के अंदर रुए निकल जाते हैं, तो उसी को रिमूव करने के लिए ये lint shaver यानी कि fabric shaver. तो आज करेंगे दोस्तों इसकी unboxing, क्या क्या इसके स्पेसिफिकेशन है, कितने प्राइस में आपको मिलने वाला है और कहाँ से ये आपको ऑनलाइन परचेज करना चाहिए। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शेरू, स्वागत है आपका tech hunar में। तो चलिए दोस्तों शुरू करें। ये मैंने मंगाया मीशो से और इसका जो प्राइस है वो है तीन सौ सोलह रुपये। अमेजोन से आप यदि परचेज़ करोगे इसको तो ये आपको करीबन मिलेगा तीन सौ छत्तीस रुपये समथिंग का, थ्री थ्री सिक्स का। और यहाँ लिखा हुआ है lint shaver zero point two, free size है ये। और इसके अंदर आपको मिल जाएगा मल्टी कलर, यहाँ लिखा हुआ मिल जाता है इसका ऑर्डर नंबर। और इसको कर लेते हैं एक बारी ओपन, ठीक है। तो ये Friends lint remover कलर देखने के लिए हमारे को भारी मिल जाता है, वन ईयर की मिल जाती है इसकी गारंटी, वारंटी भी नहीं मिलती आपको, गारंटी मिलती है। इसका मॉडल नंबर मिल जाता है ए डी टू वन एट। और यहाँ लिखा हुआ strong pure steel knife and head in the addition to the lint cleaner. तो फ्रेंड्स कर लेते हैं इसको एक बारी ओपन। यहाँ देखिए इसको ऐसे ऐसे यूज़ में नहीं लेना, ये इसके अंदर क्रॉस बने हुए तो इस तरीके से आपको इसको यूज़ में नहीं लेना है। और यहाँ इसका मॉडल नंबर देखने के लिए मिल जाता है हमारे को, वोल्टेज मिल जाता है। तो अब इसको निकाल लेते हैं एक बारी, वाओ। और तो यहाँ मिलती है हमारे को यूज़र मैनुअल गाइड, तो कोई नहीं पड़ता इसको, तो हटा देते हैं और इसको भी वापस थैली में निकाल लेते हैं। तो यहाँ मिलती है हमारे को एक कैप, ये देखिए इस तरीके की कैप मिलती है, वो हमारे को यहाँ इस पर लगानी है और इस पर लॉक कर देनी है। इसमें हल्के हल्के से कट बने हुए हैं तो ये इस पर लॉक हो जाएगी। और ये जो मिलता है हमारे को रिमूवर मिलता है यूएसबी वाला, यानी इसको आपको किसी अडेप्टर के अंदर लगाना पड़ेगा। यदि आपके पास कोई एक्स्ट्रा अडेप्टर हो मोबाइल का तो उसके अंदर आप लगा के इसको यूज़ में ले। डायरेक्ट वाला नहीं है ये, डायरेक्ट जैसे आप सीधा इलेक्ट्रिक दो सौ बीस वाट में लगा देते हो वो वाला नहीं है। वायर की लेंथ मिल जाती है हमारे को करीबन डेढ़ मीटर। यहाँ लिखा मिल जाता है मेड इन चाइना। बॉडी मिलती है हमारे को फुल प्लास्टिक की। यहाँ पावर बटन ऑन ऑफ वाला बटन मिल जाता है, यहाँ देखने के लिए मॉडल नंबर मिल जाता है। और इसको मैं आपको खोल के दिखाता हूँ। ये भी स्टील की है, जो इसके ऊपर जाली लगी हुई है, ग्रिल है जो इसकी। और ये पत्तियाँ भी स्टील एंड स्टील की है। इसमें अंदर देखिए आप एक मोटर लगी हुई है, जो आपने देखा होगा बच्चों की गाड़ियों के अंदर जो मोटर आती है ना, उस तरीके की एक मोटर लगी हुई है जो इसको रन करेगी। जो ये बनी हुई है ऊपर की तरफ गिरारी, इसको रन करेगी। और जो हमारे स्वेटर के रुए होते हैं वो इससे कटते जाएंगे, साफ़ होते जाएंगे। तो ऐसे ही हम साफ़ कर सकते हैं, यानी कि हमारी शॉल हो गई, स्वेटर हो गए, जिन भी कपड़ों पर रुए आ जाते हैं और वो बहुत बुरे लगते हैं देखने करने में, तो इससे हम रिमूव कर सकते हैं। और इसको हम वापस लगा देते हैं। यदि इसके अंदर ग्रिल के अंदर यदि आ जाते हैं रुए फंस जाते हैं तो आप इसको ऐसे इसके अंदर ये ऐसे इसको खोल सकते हो और खोल के इसको साफ़ कर सकते हो।
ठीक है फ्रेंड्स, और तो कुछ भी है नहीं इसमें फ्रेंड्स, बाकी ख़राब होने का तो इसके अंदर कोई चांस है नहीं, क्योंकि ये वैसे भी यूएसबी वाली है। और यदि इसके अंदर एक अंदर केवल ओनली फॉर मोटर लगी हुई है, तो इसको इस तरीके से पकड़ना और इस तरीके से हमारे को रुए निकालने। तो एक बार ये कर लेते हैं इसको कनेक्ट, और फिर इससे रुए हटा के देखते हैं हम रुए निकलते हैं या नहीं निकलते फैब्रिक के। तो इस कैप को भी हम लगा लेते हैं, ये देखिए कैप को भी लगा लिया। तो फ्रेंड्स इसको मैंने कनेक्ट कर दिया है और इसमें हमारे को कहीं पे भी लाइटिंग देखने के लिए नहीं मिलती है, तो यहाँ से कर देते इसको ऑन, ये देखिए। और ये जाली नहीं हटनी चाहिए और ये खुलनी नहीं चाहिए, नहीं तो आपकी उंगली कट सकती है। तो यहाँ से हम देखिए रिमूव कर लेते हैं, इससे आपके कपड़े को कोई भी नुकसान नहीं होगा, कुछ भी नहीं कटेगा। बहुत बुरा लग रहा था ये, ये मेरा ही स्वेटर है, ये देखिए हट रहे ना, वाओ। ये देखिए फ्रेंड्स, वाह यार नया हो गया स्वेटर मेरा तो, ये सर्दी तो निकल ही जाएगी मेरी रेनू जी। ये देखिए फ्रेंड्स सारे रिमूव हो चुके हैं, इस तरफ है थोड़े से और इनको भी रिमूव कर लेते हैं, क्योंकि मैं आगे आपको और कुछ बताने वाला हूँ कि ये रुए कहाँ जा रहे हैं और उसको आपको कैसे साफ़ करना है। फिर ये देखिए, वाह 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 वाह, ये देखिए हो गया फ्रेंड्स। अब ये देखिए ये यहाँ इकट्ठे हो गए। इसके साथ क्या गंदगी भी निकलती है, जो स्वेटर के अंदर गंदगी धूल मिट्टी होती है ना, वो भी ये खींच लेता है हवा के साथ में। ये देखिए, तो अब इसको क्या करना है आपको, इस तरीके से ये देखिए ये निकल गया, और ये देखिए रुए ये निकल गए। ये देखिए, ओहो, ये देखिए फ्रेंड्स इतने ज़्यादा इसके अंदर मिट्टी भी है, ये देखिए आप, धूल सी है इसमें, मिट्टी सी भी है। और यहाँ हमारे को दिया एक ब्रश, मैं आपको दिखाना भूल गया। वैसे ब्रश तो कोई कर्म का नहीं दिया है इन्होंने, साफ़ करने के लिए दिया है, तो इससे बढ़िया तो हम कपड़े से साफ़ कर लेंगे। तो इस तरीके से आप फैब्रिक के जो भी है सारे रुए हैं, यानी कि जो भी निकाल सकते हो, रिमूव कर सकते हो, और अपने स्वेटर को बहुत ही बेहतर बना सकते हो और अपने कपड़ों को एकदम बिल्कुल नया जैसा कर सकते हो। थोड़ा सा चलाने में मज़ा आ रहा था, एक बार और चला लेता हूँ। वाओ, ये देखिए, ये ये देखिए, ये देखिए, ये इसने वापस ले लिया अंदर, ले लिया ना फ्रेंड्स। तो ये इस तरीके से इसके अंदर हवा भी आती है, यानी कि पत्तियाँ भी लगी हुई है और पंखा भी लगा हुआ है। तो इस तरीके से अब मैं मेरे स्वेटर को एकदम साफ़ कर लेता हूँ।
तो फ्रेंड्स आपको ये lint remover कैसा लगा? मेरे को तो बड़ा ही ज़बरदस्त लगा, मेरा स्वेटर हो गया एकदम नया। और आपको भी यदि मंगाना तो आप मीशो से जाके मंगा सकते हो, मीशो पे सबसे सस्ता है और इसके अंदर क्वालिटी का कोई नाटक नहीं है, सब एक ही जैसे हैं। आप देखोगे कि ये महंगा है तो इसकी क्वालिटी अच्छी होगी, कुछ भी नहीं है, सब में अंदर पत्ती लगी हुई है। कोई भी रेट डिफरेंस की वजह से आप क्वालिटी से कंपेयर ना करें, क्योंकि अंदर एक मोटर है और कुछ भी नहीं है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब करना ना भूलना और कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताना कि मेरा वीडियो आपको कैसा लगा। स्वेटर एकदम नया नया हो गया, मैं पहले ही सारे रुए निकाल चुका हूँ इसके, थोड़े बहुत बच गए हैं। तो इस तरीके से आप पहने पहने भी निकाल सकते हो फ्रेंड्स, ये देखिए ये इस तरीके से पहन के भी आप निकाल सकते हो। जैसे आप पहन लिया आपने और अब आपको लग रहा है कि इसके रुए निकालने हैं, तो ये देखिए फटाफट निकल जाते हैं और स्वेटर नया हो जाता है। और इसके साथ ये डस्ट भी खींचता है, तो स्वेटर यदि धुला हुआ नहीं है तो थोड़ा सा साफ तो हो ही जाएगा। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।